अबर की तरफ वड़ते हैं वेश्व की पहली वैदिक घड़ी की सौगा देखे उज्जैन को मिली है जिसका लुकारपन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुआर को एंपी को बड़ी सौगा दी है प्येम मोदी ने उज्जैन में विक्रामादित्य वैदिक घड़ी का लुकारपर किया मध्य प्रदेश में मोहन यादव की सरकार बनने के बाद से ही वैदिक घड़ी चर्चा में है वैदिक घड़ी के बारे में कहा जाता है कि इसका संबंद सदियों पुराना इतिहास से है ऐसा माना जाता है कि 1906 से पहले समय की गड़ना वैदिक घड़ी से होती थी घड़ी गरीब 85 फीट उंचे टावर में लगाई गई है वैदिक घड़ी में समय के साथ मुहर्त भी दिखाई देगा घड़ी, वैदिक हिंदु पंचांग, तिथी, ग्रहों के स्थिती, जोतिशी एक गणना और भविश की जानकारी देगी इस घड़ी को उजेन की जीवाजी वेद शाला के पास स्थापित किया गया है भारत की एक मात्र वैदिक घड़ी इंस्टॉल हो गई है, उजेन की वेद शाला में इसे इंस्टॉल किया गया है और मेरे बाई तरफ जो टावर आप देख रहे हैं, इसके सबसे उचे शिकर पर जो घड़ी आप इस समय देख रहे हैं यह विक्रमादित वैदिक घड़ी है, वैदिक घड़ी जो टैयार की गई वो विक्रमादित शोच संस्थान द्वारा की गई और उसके निदेशक हैं प्रक्र श्री रामतिवारी हमारे साथ है, सर क्या विशेष्टा है इस घड़ी की और क्या लाब होगा वैदिक घड़ी के लिए सबसे पहले मोहन यादव ने पहल की थी 2022 में उन्होंने घड़ी के लिए टावर के निर्माण की घोशना की थी और विधायक निधी से एक करोड़ अनसथ लाख रुपए आवंटित किये थे